जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में आपको देने वाले हैं एक नई भर्ती की जानकारी और ये भर्ती निकल के आ रही है भारतीय सेना की तरफ से। जी हाँ, यदि आप भी दसवीं पास हैं और भारतीय सेना का आप भर्ती का इंतजार कर रहे थे तो आपके लिए सुनहरा मौका है। सबसे पहले इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे पोस्ट की, किस पोस्ट पर भर्ती निकल के आ रही और टोटल इसमें कितने सीट दर्शाई गई है। तो यहाँ पर पोस्ट नेम में आप पहला पोस्ट यहाँ पर देखिए सफाई वाला, इसके बाद आपको यहाँ पर वाशरमैन और यहाँ पर आपको मेंस वेटर के अंतर्गत देखने को मिल जाती है एक और सीट। तो सबसे पहले आप यहाँ पर एमटीएस सफाई वाला के पद पर देखिए, इसमें जो यहाँ पर जनरल के लिए सात सीट खाली देखने को मिलती है, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सीटें, एससी के लिए चार सीटें, एसटी के लिए तीन सीटें और ओबीसी के लिए यहाँ पर तीन सीटें, ईएसएम के लिए यहाँ पर दो सीटें और टोटल सीट आपको यहाँ पर बाईस देखने को मिल जाती है, जिसमें अप्लाई कर पाएंगे अठारह से पच्चीस वर्ष के छात्र। यदि आपकी भी उम्र अठारह से पच्चीस वर्ष है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें जो आपको पेमेंट दिया जाएगा, जो कि शुरुआती पेमेंट यहाँ पर काफ़ी कम है, लेकिन अब यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप पढ़ेंगे तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दिखाया गया मैट्रिकुलेशन, मतलब कि दसवीं पास आप होने चाहिए और यदि आप सफाई वाला के पद पर अप्लाई करें तो कम से कम इसमें आपका एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, इसको आप ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें साफ तौर पे लिखा भी गया है। नीचे आएंगे दूसरे पोस्ट पर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है वाशरमैन के अंतर्गत और इसमें जो आपको सीट खाली देखने को मिलती है, जनरल के लिए चार सीट खाली है, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर एक सीट खाली है, एससी के लिए यहाँ पर कोई सीट नहीं है और एसटी के लिए एक सीट खाली है, ओबीसी के लिए एक सीट खाली है, ईएसएम के लिए यहाँ पर आपको एक सीट देखने को मिल जाती है और टोटल सीट इसमें आपको आठ खाली देखने को मिल जाती है, जिसमें दसवीं पास प्लस इस आपको इससे आपका जो होना चाहिए यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए वाशरमैन से और इसमें आपको एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसी तरह यहाँ पर मेंस यहाँ पर वेटर के अंतर्गत देख सकते हैं, मोची के अंतर्गत, कुक के अंतर्गत, बार्बर के अंतर्गत बहुत सारी सीट इसमें आपको खाली देखने को मिल जाती है, जिसमें आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं ये जो फॉर्म है भरना कब से स्टार्ट होगा और ये किस तरह की जानकारी निकल के आ रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आर्मी की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसका फॉर्म भरने का जो ओपन डेट रखा गया आठ फरवरी दो हज़ार तेईस रखा गया है। अब यहाँ पर बात करते हैं इसमें एग्जाम होने वाला किस तरह का, तो इसमें जो आपका एग्जाम होने वाला है साथियों ध्यान रखिएगा और ये आपका जो एग्जाम होगा इसको आप नोट कर लीजिएगा। इसमें आपका जो लोकेशन रखा गया है, सबसे पहले यहाँ पर प्लेस पोस्टिंग का यहाँ पर इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो इसमें जो आपका पोस्टिंग होने वाला है राजस्थान, इसमें आप देखिए आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाता है जम्मू एंड कश्मीर। इसके बाद यहाँ पर एचपी रखा गया, पंजाब रखा गया, उत्तराखंड रखा गया, एचपी रखा गया, मतलब यहाँ पर जितने भी पोस्ट दिए गए किसी भी आपको लोकेशन पे भेजा जा सकता है। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है इसमें एग्जाम होगा कि नहीं, तो इसमें आपका एग्जाम कराया जाएगा, ध्यान रखिएगा। और इसमें जो आपका होने वाला कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको यहाँ पर अटैच करना पड़ेगा इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो सबसे पहले इन्होंने दसवीं पास का यहाँ पर कहा है, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद यहाँ पर आपका जो यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र है, जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो लगने वाला है। इसके बाद यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो दसवीं पास के आपके पास जो मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है वो तो आपको अटैच करना पड़ेगा। यदि आप ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आते हैं तो उसका भी आपको यहाँ पर अटैच करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पर जो आपका स्टाम्प पेपर होने वाला है पाँच का यहाँ पर आपको लगाना पड़ेगा और भी यहाँ पर दो आपको यहाँ पर फोटो आपको यहाँ पर चिपकाना पड़ेगा। बाकी इसमें अदर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पर एग्जामिनेशन, उसके बाद यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तो जब यहाँ पर इसकी पूरी प्रक्रिया होगी उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर एग्जाम फीस की बात करें तो इसमें कोई भी आपका किसी भी तरह का एग्जाम फीस की यहाँ पर बात नहीं की गई कि आपका एग्जाम फीस लगने वाला है। और ये जो फॉर्म भरा जाएगा आपका ऑफलाइन भरा जाएगा, ध्यान रखिएगा। ये आपका जो फॉर्म है ऑनलाइन स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो इसका रखा गया, सबसे पहले आपका रिटर्न होगा, टेस्ट रिटर्न टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। इस तरह आपका सिलेक्शन होने वाला है।